राम राम संगवारी हो, मैं ऋषि साहू Udaan IAS ADMINISTRATIVE ACADEMY के ई लर्निंग प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत करता हूं। हम देख रहे थे छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग के द्वारा आयोजित विगत छह परीक्षाओं के प्रश्न और उसका उत्तर का एक व्याख्यात्मक विवरण। इस वीडियो में हम बात करेंगे छत्तीसगढ़ की अर्थव्यवस्था और छत्तीसगढ़ के समसामयिक घटनाओं से पूछे गए प्रश्नों की। बात करते हैं हम सर्वप्रथम छत्तीसगढ़ की अर्थव्यवस्था से पूछे गए प्रश्न। छत्तीसगढ़ की अर्थव्यवस्था से एकमात्र प्रश्न पूछा गया इन छहों परीक्षाओं में। परीक्षा है भूजलविद, भू रसायनविद और भू भौतिकविद की परीक्षा 2020 की। प्रश्न क्या था? तो प्रश्न इसमें पूछा गया है छत्तीसगढ़ राज्य के सकल घरेलू उत्पाद में, मतलब जीएसडीपी की बात की जा रही है, GSDP gross state domestic product में स्थिर कीमत, स्थिर कीमत कब का? 11-12। स्थिर कीमतों पर कृषि क्षेत्र की हिस्सेदारी वर्ष 19-20 में, मतलब ये पूछा जा रहा है कि वर्ष 19-20 में पिछले वर्ष की तुलना में इसकी हिस्सेदारी बढ़ी है, घटी है, स्थिर है। ठीक, बात करें अगर तो हम देखते हैं जीएसडीपी में योगदान कृषि एवं संबद्ध सेवाओं का, उद्योग का और आपका एक है वो है सेवा क्षेत्र। तो कृषि का जब हम योगदान देखते हैं 19-20 में तो हमको मिलता है सोलह दशमलव आठ एक प्रतिशत। उन्नीस बीस में सोलह दशमलव आठ एक प्रतिशत कृषि के बारे में बोल रहे हैं तो कृषि को ध्यान देना है। अब पूछा जा रहा है पिछले वर्ष की तुलना, पिछले वर्ष कहने का मतलब 2018-19 की तुलना में घटी है कि बढ़ी है। तो 18-19 हम देखें तो उस समय कृषि का योगदान था सत्रह दशमलव एक तीन प्रतिशत। अब आप ही बताइए 18-19 में सत्रह दशमलव एक तीन प्रतिशत था और अभी हो गया है कितना सोलह दशमलव आठ एक, तो घटी है कि बढ़ी है? घट गई है भाई। ऑप्शन देखें बढ़ी है नहीं होगा, घटी है यही हमारा उत्तर होगा। ऑप्शन से स्थिर तो है नहीं, कांस्टेंट तो है ही नहीं, ये घट जाएगा, तो उत्तर है इसका ऑप्शन बी। अब हम बात कर रहे हैं छत्तीसगढ़ के समसामयिक घटना से पूछे गए प्रश्नों की। बात करेंगे हम सहायक अभियंता 2020 की परीक्षा में पूछे गए प्रश्न। प्रश्न पूछा गया इसमें सुमेलित करना है, जिसमें एक सूची में योजनाओं का नाम दिया है, दूसरे सूची में उसकी प्रारंभ की तिथि दी हुई है। मुख्यमंत्री हाट बाजार क्लिनिक योजना ये शुरू हुआ था 2 अक्टूबर 2019 को, 5 योजना एक साथ चालू हुआ था, उसमें ये भी शामिल था। अब आप देखें कहाँ है 2 अक्टूबर 2019, तो ए का 4 उत्तर होगा आपका, ए का 4। दूसरे योजना की बात करें तो आदर्श थाना और आदर्श थाना प्रभारी ये योजना चालू हुआ था 1 जुलाई 2020 को, तो बी का होगा 3। डॉक्टर खूबचंद बघेल स्वास्थ्य सहायता योजना, दो योजना एक साथ चालू हुआ था 1 जनवरी 2020 को, मुख्यमंत्री विशेष स्वास्थ्य सहायता योजना और डॉक्टर खूबचंद बघेल स्वास्थ्य सहायता योजना, तो सी का हो गया 1। अब बच गया मुख्यमंत्री सुगम सड़क योजना, कार्यालयों को जोड़ने के लिए ऑफिस को गवर्नमेंट 19 जून 2020, तो ए का होना चाहिए आपका 4, बी का होना चाहिए 3। ऑप्शन आप देखिए, ए का 4 कहाँ दिख रहा है, यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, ए का 4 यहाँ है, ये कट गया, तो उत्तर होगा आपका ए का 4, बी का 3, सी का 1 और डी का 2। प्रश्न पूछा गया, छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा कोविड महामारी के दौरान मार्च 2020 में कक्षा पहली से 10वीं तक के विद्यार्थियों को ऑनलाइन शिक्षा उपलब्ध कराने के लिए कौन सा एप्लीकेशन लाया गया है? बहुत चर्चा में रहा है, पढ़ई तुहर द्वार ये लाया गया है राज्य शासन के द्वारा। ठीक, देखें अगर तो पढ़े तुहर बर ये नहीं, पढ़े तुहर द्वार ऑप्शन बी यही होगा हमारा उत्तर, पढ़ई लइका बर नहीं, पढ़े सब बर नहीं। प्रश्न है, छत्तीसगढ़ सरकार ने किसानों की फसलों की सुरक्षा, फसलों की सुरक्षा और उनकी आय बढ़ाने के लिए कौन सी योजना आरंभ की? फसलों की सुरक्षा के लिए रोका छेका, अनियमित चराई को रोकने के लिए रोका छेका एक लाया गया अभियान, रोका छेका से संबंध है इस फसलों की सुरक्षा का। देखें अगर गौ रक्षा योजना, ऐसा कोई योजना लाया ही नहीं गया है। रोका छेका, जी हाँ, यही आपका उत्तर होगा ऑप्शन बी। गोधन न्याय योजना तो गौ पालकों को न्याय दिलाने के लिए है, और राजीव गांधी किसान न्याय योजना तो ये प्रोत्साहन राशि दिया जा रहा है जो खरीद रही है सरकार 2500 रुपए में धान, उसके लिए। उत्तर है इसका ऑप्शन बी। प्रश्न पूछा गया, छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा स्वामी आत्मानंद शासकीय इंग्लिश मीडियम स्कूल योजना के तहत प्रथम चरण में कितने इंग्लिश मीडियम स्कूल शुरू किए जा रहे हैं? तो पहले चरण में 52 स्कूल शुरू किए जाएंगे और दूसरे में 100 इंग्लिश मीडियम स्कूल शुरू किए जाएंगे। तो ऑप्शन देखिए, 28 नहीं, 27 नहीं, 52 हमारा उत्तर है ऑप्शन सी। प्रश्न पूछा गया, छत्तीसगढ़ गोधन न्याय योजना का प्रारंभ किस पर्व से हुआ? गोधन न्याय योजना चालू है 20 जुलाई 2020 को और उस दिन था हरेली पर्व, हरियाली का त्योहार, हरेली सावन अमावस्या हमारा त्योहार है। ठीक, देखते हैं हरतालिका नहीं, तीजा को बोलते नहीं, हल षष्ठी कमरछठ है नहीं, हरेली ये हमारा उत्तर है। आगे बात कर रहे हैं जनसंपर्क 2020 सहायक संचालक परीक्षा जो हुआ था उसमें पूछे गए प्रश्नों की। प्रश्न पूछा गया, महात्मा गांधी उद्यानिकी और वानिकी विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो इसका संबंध है सांकरा, पाटन तहसील, जिला दुर्ग से। देखते हैं ऑप्शन, सीतापुर नहीं, बैकुंठपुर नहीं, बालोद नहीं, पाटन सांकरा गांव का नाम है, दुर्ग जिला। प्रश्न है, शैक्षणिक पर्यटन स्थल प्रादेशिक विज्ञान केंद्र साइंस सेंटर किस जिले में स्थित है? साइंस सेंटर जो है वो आपका रायपुर जिले में बलौदा बाजार मार्ग में है, विधानसभा रोड जिसको हम बोलते हैं उस मार्ग में है साइंस सेंटर, ठीक, रायपुर जिला, दलदल सिवनी लोकेशन है। ऑप्शन देखें, बिलासपुर नहीं, बस्तर नहीं, रायपुर, जी हाँ, उत्तर हमारा सी। प्रश्न है, स्वामी आत्मानंद जयंती 2020 के अवसर पर मुख्यमंत्री द्वारा किस योजना की घोषणा की गई? 6 अक्टूबर 2020 को एक योजना शुरू हुआ खेतों को पक्की सड़कों से जोड़ने के लिए, आवागमन को बढ़ावा देने के लिए, वो है आपका धरसा विकास योजना। स्वामी आत्मानंद जी के जन्मदिन के दिन ही इस योजना की शुरुआत हुई। धरसा विकास, ऑप्शन ए में ही उत्तर मिल गया, तो हमारा उत्तर है ऑप्शन ए। प्रश्न पूछा गया, निम्न में से कौन सा विधेयक राज्यपाल द्वारा राष्ट्रपति को संदर्भित किया गया है? यह भी करंट एक्टिविटी से है जो चल रहा था। इसका उत्तर है वो है विश्वविद्यालयों में कुलपति की नियुक्ति संबंधी संशोधन विधेयक। राज्य सरकार और राज्यपाल के बीच इसी विधेयक को लेकर खटास पैदा हुई थी, तो इसी को संदर्भित किया गया था, राष्ट्रपति को भेजा गया है। बात कर रहे हैं आगे बीमा चिकित्सा अधिकारी वर्ष 2020 की परीक्षा की। प्रश्न पूछा गया, छत्तीसगढ़ से कौन बनेगा करोड़पति? केबीसी के बारहवें सत्र के विशेष एपिसोड में रेणुका सहाने के साथ, किनके साथ? रेणुका सहाने के साथ किसने भाग लिया? आप देखे होंगे केबीसी, तो उसमें बारहवां सत्र जो हुआ उसमें रेणुका सहाने जी के साथ एक विशेष एपिसोड चल रहा था, उसमें भाग लिए थे वो है छत्तीसगढ़ की एक महिला फुलबासन बाई यादव जी, जिनको वर्ष 2012 में पद्मश्री दिया गया है। स्व सहायता समूह से जुड़ी हुई है ये। देखते हैं ऑप्शन, तीजन बाई नहीं, रेखा शर्मा नहीं, ऑप्शन सी फुलबासन बाई यादव जी। उत्तर होगा हमारा ऑप्शन सी। प्रश्न है, छत्तीसगढ़ में उद्यानिकी विश्वविद्यालय की स्थापना किस जिले में की गई? अभी हम देखें महात्मा गांधी जी के नाम से उद्यानिकी वानिकी विश्वविद्यालय खोला गया है, ठीक, कहाँ है? तो सांकरा पाटन दुर्ग में। इसका उत्तर आप हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। प्रश्न है, रोशनी कार्यक्रम संबंधित है। ये रोशनी कार्यक्रम जो है इसका संबंध है एनआरएलएम से। वर्ष 2013 में भारत सरकार के द्वारा नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन इसकी शुरुआत की गई। इसके तहत हमारे प्रदेश में एक दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल विकास योजना चल रहा है और एक नक्सल प्रभावित जिलों के लिए विशेष परियोजना चलाई जा रही है जिसको बोलते हैं रोशनी कार्यक्रम। इस रोशनी कार्यक्रम का संचालन जो है छत्तीसगढ़ के आठ नक्सल प्रभावित आदिवासी बहुल जिलों में किया जा रहा है। आठ में शामिल है बस्तर डिवीजन के पूरे सात और सरगुजा डिवीजन का बलरामपुर रामानुजगंज। इस योजना के तहत 19 परियोजनाएं चल रही, 19 प्रोजेक्ट संचालित है वर्तमान में। ऑप्शन हम देखें, ग्रामीण विद्युतीकरण नहीं भाई, जीवन ज्योति योजना नहीं, शहरी विद्युतीकरण योजना नहीं, नक्सल प्रभावित जिलों हेतु विशेष परियोजना। इसका उत्तर है ऑप्शन डी।
प्रश्न है, छत्तीसगढ़ में हर्बल उत्पाद का विक्रय केंद्र कहाँ स्थापित नहीं किया गया है? जैसे मैंने अभी आपको बताया कि अर्थव्यवस्था से एक ही प्रश्न पूछे गए, लेकिन इसमें छत्तीसगढ़ के आर्थिक सर्वेक्षण 2019-20 से कई प्रश्न आए हैं। उसमें से एक तो ये हर्बल उत्पाद जो है हमारे छत्तीसगढ़ का, उसके लिए विक्रय केंद्र की स्थापना दो जगहों पर की गई है, जिसमें से दोनों के दोनों जगह रायपुर जिला में है। एक रायपुर जिला का रेलवे स्टेशन है और एक रायपुर जिला का माना का एयरपोर्ट, दो जगहों पर है, ध्यान देंगे आप। देखते हैं ऑप्शन, रायपुर रेलवे स्टेशन हाँ यहाँ किया गया है, स्वामी विवेकानंद विमानतल रायपुर यहाँ भी किया गया है, जगदलपुर बस स्टैंड यहाँ नहीं है, इन दोनों जगहों पर है और इनमें से कोई नहीं। तो कहाँ स्थापित नहीं किया गया है बोल रहा है, तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी, ये उत्तर है। प्रश्न पूछा गया छत्तीसगढ़ में आदर्श मंडी स्थापित नहीं की गई है, ये भी आर्थिक सर्वेक्षण का प्रश्न है कृषि वाले चैप्टर से। आदर्श मंडी स्थापित है अगर मैं बात करूं तो पांच मंडियों में, मंडी नंबर एक कुरुद, कुरुद का मंडी धमतरी जिला, धमतरी जिला का धमतरी मंडी। फिर आपका चल देना है पश्चिम साइड राजनांदगांव, कवर्धा और मुंगेली, तीनों में राजनांदगांव, कवर्धा और मुंगेली, इन पांच मंडियों में आदर्श मंडी की स्थापना की गई है। ठीक, ये दोनों धमतरी जिला का है। उसके बाद आप राजनांदगांव चले जाइए, राजनांदगांव के ऊपर ठीक पड़ेगा कवर्धा जिला, कबीरधाम, कवर्धा लोकेशन, और उसके बाद मुंगेली। तो ये पांच जगहों पर ऑप्शन आप देखिए, कुरुद में है, कवर्धा में भी है, मुंगेली में भी है, कहाँ नहीं है तो जांजगीर चांपा में, यही हमारा उत्तर होगा। प्रश्न पूछा गया कैंपा परियोजना के अंतर्गत वन मंडल कहाँ नहीं है? फिर से कैंपा बात करें अगर तो इसके अंतर्गत एमपीसीए स्थापित किया गया है, मेडिसिन प्लांट कंजर्वेशन एरिया। ठीक, 1400 हेक्टेयर में, 1400 हेक्टेयर में मेडिसिन प्लांट कंजर्वेशन एरिया की स्थापना की गई है सात वन मंडल को लेकर। सात वन मंडल इसमें शामिल हैं, जिसमें से केशकाल वन मंडल है, एक धमतरी वन मंडल है, हो गए आपके दो, एक धर्मजयगढ़ वन मंडल है, तीन, फिर कोरबा कटघोरा पांच, एक सरगुजा और एक बलरामपुर। सात वन मंडल में जो औषधि प्लांट है उसका रोपण किया जाएगा 1400 हेक्टेयर में कैंपा मद के तहत। ठीक, वनीकरण को बढ़ावा देता है ये। तो सात नाम लिए वो ध्यान देंगे। अब यहाँ से केशकाल में है, कटघोरा में भी है, बलरामपुर में, सुकमा इसमें शामिल नहीं, तो उत्तर होगा हमारा ऑप्शन डी।
बात कर रहे हैं सहायक प्राध्यापक 2019 में आए हुए प्रश्न की। प्रश्न पूछा गया, सर्व शिक्षा अभियान के संबंध में सही क्या है? सर्व शिक्षा अभियान केंद्र प्रवर्तित योजना है। अगर बात करें कथन के रूप में तो कथन एक है, यह केंद्र प्रायोजित राजीव गांधी शिक्षा मिशन द्वारा संचालित है, सही है। यह 6 से 14 वर्ष के बच्चों को शिक्षा उपलब्ध कराता है, सही है। सर्व शिक्षा अभियान इसीलिए चालू किया गया था। शिक्षकों को प्रोत्साहित करने के लिए पुरस्कृत किया जाता है, ये गलत है। मध्यान्ह भोजन योजना हेतु आवश्यक सामग्री, मध्यान्ह भोजन का संबंध सर्व शिक्षा अभियान से नहीं है भाई, तो ये भी गलत है। एक और दो सही होना चाहिए। ऑप्शन आप देखिए, एक दो सही होना चाहिए तो एक बस है इसलिए कथन गलत, एक दो है यहाँ तो ये हमारा उत्तर होगा, तीन आ गया तो गलत, तीन चार आ गया तो गलत। प्रश्न है कवच के विषय में सही क्या है? कवच एक मोबाइल एप्लीकेशन है जो कोरोना महामारी के दौरान राज्य सरकार के द्वारा लाई गई थी। इसके विषय में पूछा जा रहा है, यह छत्तीसगढ़ शासन द्वारा कोरोना संकट के समय निर्मित एक मोबाइल एप्लीकेशन है, सही है, सही है ये। यह शासकीय परामर्श, आदेश और जानकारियां देता है, जी बिल्कुल। इस ऐप के माध्यम से घूमने के लिए ई पास, इमरजेंसी होने पर ई पास भी प्राप्त कर सकते थे उस दौरान, तो ये भी सही है। आवश्यक वस्तुओं के लिए घर पहुंच सेवा उपलब्ध करा रही थी कवच ऐप के माध्यम से, तो चारों कथन सही है। ऑप्शन आप देखिए जहां पर एक दो तीन चार हो वही हमारा उत्तर है, ऑप्शन डी ये हमारा उत्तर है। प्रश्न है हरिक नानी बेरा अभियान किससे संबंधित है? इसका संबंध बस्तर क्षेत्र से है और जो मुख्यमंत्री सुपोषण योजना चालू हुआ है 2 अक्टूबर 2019 को, उसी के अंतर्गत यह संचालित, जो कि कुपोषण और एनीमिया से मुक्ति के लिए सहायता प्रदान कर रही है। देखें अगर इसमें तो वृद्धावस्था सहायता नहीं, कुपोषण और एनीमिया की स्थिति में सहायता, ये हमारा उत्तर होगा ऑप्शन बी। प्रश्न पूछा गया है सुमेलित करना है, एक में दिया हुआ संवर्ग मतलब कौन इसके लाभार्थी है और सूची दो में दिया हुआ है योजनाएं। अगर हम बात करें योजनाओं की तो सुचिता योजना, इस सुचिता योजना का संबंध है किशोर व बालिकाओं से। स्वास्थ्य बीमा योजना ये आम जनता से है, बीमा सुरक्षा उपलब्ध कराती स्वास्थ्य के लिए, निःशुल्क स्वास्थ्य। चिरायु योजना इसका संबंध बच्चों से है और आयुष्मती योजना इसका संबंध स्त्रियों से है। देखें अगर तो ए का होना चाहिए आपका थ्री और बी का होना चाहिए फोर। ऑप्शन आप देखिएगा, ए का थ्री मतलब ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, ए का थ्री यहाँ है और यहाँ है, बी और डी में बी का होना चाहिए फोर तो दोनों जगह है, सी का होना चाहिए वन और डी का होना चाहिए टू। तो सी का वन देखिए यहाँ पर सी का वन है क्या? नहीं है, तो ये ऑप्शन कट गया, बच गया यही उत्तर है इसको ऑप्शन डी।
बात कर रहे हैं अब सहायक भूजलविद 2020 में पूछे गए प्रश्नों की। प्रश्न पूछा गया, छत्तीसगढ़ के चार चिन्हारी में किसे शामिल नहीं किया गया है? चार चिन्हारी जो आपका सुराजी गांव योजना चालू किया गया था, उसी के अंतर्गत नरवा गरवा घुरवा बारी एला बचाना है संगवारी के स्लोगन से चालू हुआ है। तो चार चिन्हारी में क्या है? नरवा है, गरवा है, घुरवा है और बाड़ी है। देख लेते हैं, नरवा है, गुरु गरवा भी है, बाड़ी भी है, धरसा नहीं है भाई, तो हमारा उत्तर होगा ऑप्शन डी। प्रश्न पूछा गया है, राजीव गांधी किसान न्याय योजना का उद्देश्य है किसानों को अधिक फसल उत्पादन हेतु प्रोत्साहन देना सही है, फसल की सही कीमत प्राप्त करने में किसानों की सहायता करना ये भी सही है, किसानों को न्यूनतम समर्थन मूल्य का आश्वासन देना नहीं भाई, प्रोत्साहन राशि देने के लिए चालू किया गया है। न्यूनतम समर्थन मूल्य केंद्रीय इकाई दे सकता है, वो है सीएसीपी, तो ये कथन होगा नहीं। कमीशन एजेंडों को दूर करना नहीं, ये भी कथन गलत है। हमारा उत्तर होना चाहिए एक और दो। ऑप्शन देखें, एक ये नहीं होगा क्योंकि दूसरा भी होना चाहिए, ये हमारा उत्तर है एक और दो, ऑप्शन बी। प्रश्न है, नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में शिक्षा के प्रसार के विषय में सही क्या है? कूट के माध्यम से है, देखते हैं। पहला में दिया आस्था, दूसरा में निष्ठा, तीसरा में उपलब्धि, चौथा में कोशिश। मुख्यमंत्री बाल भविष्य सुरक्षा योजना एक लाया गया था 2010 में, जिसके तहत शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए नक्सल क्षेत्र में प्रयास, आस्था, निष्ठा, सहयोग की शुरुआत की गई है। प्रयास, आस्था, निष्ठा, सहयोग। अब उसमें से देख लें चारों में से कौन कौन से हैं। आस्था में नाम लिया मतलब ये होगा, निष्ठा नाम लिया मतलब ये होगा, यहाँ पर सहयोग और प्रयास नहीं दिख रहा है, ठीक, उपलब्धि तो है ही नहीं भाई, कोशिश भी नहीं है, तो एक और दो हमारा सही। ऑप्शन देखिए, ऑप्शन ए में हमको उत्तर मिल गया, एक और दो। प्रश्न है, जनजाति क्षेत्रों में चिकित्सा सेवा के संदर्भ में क्या सही है? हाट बाजार क्लिनिक योजना की शुरुआत की गई थी 2 अक्टूबर 2019 को, ठीक, और इसका संबंध इन जनजाति क्षेत्रों से। ऑप्शन आप देखिए, मुख्यमंत्री स्वास्थ्य योजना, ये योजना अब नहीं चल रही हमारे यहाँ, तो हो ही नहीं सकता है। मुख्यमंत्री आरोग्य योजना ये भी नहीं है। मुख्यमंत्री हाट बाजार क्लिनिक योजना, ये इसका सही उत्तर है। ग्रामीण अर्थव्यवस्था को सुदृढ़ बनाने हेतु निर्मित योजना का नाम क्या है? ग्रामीण अर्थव्यवस्था कुछ समय पहले आपको बताएं, नरवा गरवा घुरवा बारी किसके तहत संचालित है, तो 2019 में एक योजना लाया गया सुराजी गांव योजना। देखते हैं ऑप्शन, स्वराज योजना नहीं, ग्राम स्वराज योजना नहीं, सुराजी गांव योजना, ये हमारा उत्तर है। प्रश्न पूछा गया 20 जुलाई 2020 को हरेली त्योहार से शुरू की गई योजना कौन सी है? हरेली त्योहार के दिन शुरू हुआ 20 जुलाई 2020 को, कौन सा योजना है? तो गोधन न्याय योजना है। देखते हैं ऑप्शन, किसान न्याय योजना, ऐसा कोई योजना नहीं चल रहा है। गोधन न्याय योजना, यही उत्तर होना चाहिए। कृषक न्याय योजना, ऐसा कोई योजना नहीं है, तो हमारा उत्तर है वो है ऑप्शन बी। प्रश्न पूछा गया ऑनलाइन शिकायत दर्ज करने के लिए छत्तीसगढ़ पुलिस प्रशासन द्वारा कौन सा ऐप लॉन्च किया गया है?
ये ऐप लाया गया है डिजिटल को बढ़ावा देने के लिए, शिकायत दर्ज करने के लिए, पहुंच सुनिश्चित करने के लिए सभी क्षेत्रों में पुलिस की। ऐप था सीजी कॉप। देखिए अगर सीजी कॉप तो सीजी पोल नहीं, सीजी पुलिस नहीं, सीजी सुगम नहीं, इसका उत्तर है ऑप्शन डी सीजी कॉप। बात कर रहे हैं आगे सहायक संचालक कृषि 2020 की प्रश्नों पर। प्रश्न पूछा गया, छत्तीसगढ़ राज्य में राजीव गांधी किसान न्याय योजना का संबंध किससे है? यह योजना क्यों लाया गया था? सरकार धान खरीद रही थी, उसका जो इन लोग खरीदी मूल्य डिसाइड किए थे 2500 घोषणा किए थे अपनी मैनिफेस्टो में, और न्यूनतम समर्थन मूल्य जो वर्तमान में है उसमें से जो शेष राशि उसको किसानों तक पहुंचाने के लिए लाया गया है। आप देखे भी होंगे चार किस्त में से तीन किस्त दे चुकी है सरकार। तो कारण क्या है इसका? धान खरीदी नहीं भाई, धान खरीदने के लिए इसको लॉन्च नहीं किया गया है। धान तो खरीदी हो ही रही थी, योजना नहीं था तब भी और है तब भी। दूसरा, प्रोत्साहन राशि वितरण, यही हमारा उत्तर होगा, क्योंकि जो शेष राशि बच रही है, जो समर्थन मूल्य खरीद रही है उसके अलावा 2500 तक जाने के लिए और जो राशि आ रही है उसको सरकार किसानों के खातों में पहुंचा रही है, प्रोत्साहन राशि को वितरण के लिए ये लॉन्च किया गया है। तो उत्तर होगा आपका ऑप्शन बी। प्रश्न है, छत्तीसगढ़ में मल्टी स्किल सेंटर की स्थापना की गई है। मल्टी स्किल सेंटर प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के अंतर्गत दंतेवाड़ा में मल्टी स्किल सेंटर की स्थापना की गई है। तो दंतेवाड़ा इसका उत्तर होगा। ऑप्शन हम देखते हैं, दंतेवाड़ा ए में ही मिल गया हमारा उत्तर, दंतेवाड़ा है ऑप्शन ए। प्रश्न है, राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण चार किस वर्ष में हुआ? इसको हम बोलते हैं N F H S, national family health survey. देखिए अगर आर्थिक सर्वेक्षण आप पढ़े होंगे तो उसमें तीन का रिपोर्ट मिलता है, एन एफ एच एस चार का रिपोर्ट मिलता है, और वर्तमान में 22 केंद्र शासित प्रदेश और राज्यों का एन एफ एच एस फाइव का भी रिपोर्ट आ गया है, जिसमें छत्तीसगढ़ शामिल नहीं है भाई। ठीक, ये रिपोर्ट है वर्ष 2005-6 का, तीन वाला, चार वाला है वर्ष 2015-16 का, और जो पांच वाला है वर्ष 2019-20 का है। तो यहाँ पर पूछा जा रहा है कि इसको चार को संबंध किससे होगा, 15-16 से। ऑप्शन ए में ही हमारा उत्तर है। प्रश्न पूछा गया, छत्तीसगढ़ के किस प्रशासनिक संभाग में सार्वजनिक वितरण प्रणाली के अंतर्गत गुड़ का वितरण किया जा रहा है या किया जाता है? तो इसका उत्तर है आपका दक्षिण छत्तीसगढ़ बस्तर डिवीजन, सरगुजा नहीं बस्तर, यही हमारा उत्तर ऑप्शन बी। प्रश्न है, संजीवनी एक्सप्रेस सेवा का नंबर है। ये जो संजीवनी एक्सप्रेस है दुर्घटना से बचाने के लिए और हॉस्पिटल तक पहुंचाने के लिए एम्बुलेंस सेवा की शुरुआत वर्ष 2011 में की गई राज्य सरकार के द्वारा, जिसका टोल फ्री नंबर है वो है आपका 108। तो नंबर क्या है इसका 108, ये नहीं, ये तो महतारी एक्सप्रेस का है 102, ये भी नहीं होगा, ये है आपका संजीवनी एक्सप्रेस का टोल फ्री नंबर। प्रश्न है 2020-21 में छत्तीसगढ़ राज्य में कहां पर नए सरकारी मेडिकल कॉलेज खोले जाएंगे? अगर हम बात करें तो वर्तमान में छह सरकारी मेडिकल कॉलेज हैं, इसको जोड़ना है आपको संसदीय क्षेत्र से। लोकसभा सीटों की संख्या 11 है, 11 संसदीय क्षेत्र है। ये तीन स्थापित होने से पहले 11 में से छह संसदीय क्षेत्रों में मेडिकल कॉलेज खुल गया है। नंबर एक, जो बस्तर संसदीय क्षेत्र है उसमें जगदलपुर में मेडिकल कॉलेज है। जो आपका राजनांदगांव संसदीय क्षेत्र है उसमें राजनांदगांव में मेडिकल कॉलेज है। जो रायपुर संसदीय क्षेत्र है उसमें रायपुर में मेडिकल कॉलेज है। जो आपका रायगढ़ संसदीय क्षेत्र है उसमें रायगढ़ में मेडिकल कॉलेज है। जो आपका बिलासपुर संसदीय क्षेत्र है उसमें बिलासपुर में सिम्स है और सरगुजा संसदीय क्षेत्र है तो वहां अंबिकापुर में मेडिकल कॉलेज है। ठीक, पांच छूटा है तो तीन में खोल खोला गया है मेडिकल कॉलेज। एक कांकेर संसदीय क्षेत्र के कांकेर में, एक है आपका महासमुंद संसदीय क्षेत्र के महासमुंद में और एक है कोरबा संसदीय क्षेत्र के कोरबा में। तो ध्यान देना है कहाँ कहाँ खोले बोले, कोरबा बोला मैं एक, महासमुंद बोला दूसरा, और संसदीय क्षेत्र नहीं है भाई, दंतेवाड़ा नाम का कोई भी लोकसभा सीट नहीं है। ठीक, तो ये तो कट ही गया, कांकेर हमारा उत्तर होना चाहिए एक दो चार। ऑप्शन आप देखिए केवल एक नहीं, दो चार भी होने चाहिए तो ये कट गया, तीन आ गया तो ये कट गया, एक दो चार भी होना चाहिए तो उत्तर है इसका ऑप्शन डी एक दो चार। तब ये तीन खुल जाएंगे तो हमारे छत्तीसगढ़ में अब हो जाएगा नौ सरकारी मेडिकल कॉलेज। प्रश्न है जो वृद्ध पुरुष स्त्री असहाय है एवं अकेले रहते हैं उनके लिए पुलिस विभाग ने एक सेवा प्रारंभ की है। पुलिस विभाग ने एक सेवा प्रारंभ की है जिसका नाम है समर्पण सेवा करके रायपुर पुलिस ये चला रही है, तो इसका उत्तर होगा समर्पण आरोग्य सेवा नहीं, समर्पण, इसका उत्तर ऑप्शन बी। प्रश्न है छत्तीसगढ़ शासन ने पैथोलॉजी लैब की स्थापना का निश्चय किया है जहां सत्तर प्रकार की जांच न्यूनतम दर पर की जाएगी। यह लैब कहां स्थापित होगी? सरकार ने निर्णय लिया है कि छत्तीसगढ़ के प्रत्येक जिले में इस प्रकार का लैब स्थापित किया जाएगा और डायग्नोस्टिक को सरल रूप में और रियायती दरों पर उपलब्ध कराया जाएगा। तो इसका उत्तर है प्रत्येक जिला, ऑप्शन सी में प्रत्येक जिला दिख रहा है, उत्तर है ऑप्शन सी। प्रश्न पूछा गया छत्तीसगढ़ ओडिशा के मध्य महानदी जल विवाद पर एक न्यायाधिकरण सुनवाई कर रहा है, इस न्यायाधिकरण के अध्यक्ष कौन है? तो वर्तमान आपके सुप्रीम कोर्ट के एक जस्टिस है वो है ए एम खानविलकर जी, उन्हीं को इस न्यायाधिकरण का अध्यक्ष बनाया गया है। तो उत्तर होगा हमारा ऑप्शन सी।
ये था हमारे छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग के विगत छह परीक्षाओं में पूछे गए संपूर्ण प्रश्नों का एक व्याख्यात्मक विवरण, जिसमें हम अध्यायवार इन प्रश्नों को देखे हैं। करंट से रिलेटेड जो भी प्रश्न है वो आपके आगामी एग्जाम के लिए, प्रीलिम्स एग्जाम के लिए अति आवश्यक है। इस प्र, इन प्रकार के प्रश्नों को और इनसे संबंधित तथ्यों को आप जरूर याद रखेंगे। यदि हमारा प्रयास आपको अच्छा लगे तो जरूर आप हमें कमेंट करके बताइए। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।